एक कहावत है ना कि रस्सी जल गई पर बल नहीं गया कुछ ऐसी ही हालत है नापाक मुल्क पाकिस्तान की जो भारत से हर मामले में ना जाने कितनी बार पिट चुका है बावजूद इसके वो अपने नापाक मनसूबों से बाज नहीं आ रहा है दरसल पाक सेना के प्रवक्ता मेजर जनरल आसिफ गफूर ने लंदन में भारत के खिलाफ फिर से जहर उगला है और एक बार फिर भारत को सर्जिकल स्ट्राइक की गीदर भब की दी है पाक ने शाबदिक बान चलाते हुए शनिवार को कहा कि भारत अगर पाकिस्तान पर एक भी सर्जिकल स्ट्राइक करता है तो हम बदले में दस सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे पाकिस्तान रेडियो से बात करते हुए गफूर ने कहा कि भारत अगर पाकिस्तान के अंदर एक सर्जिकल स्ट्राइक करने की हिमाकत करता है तो जवाब में उसे 10 सर्जिकल स्ट्राइक हमलों का सामना करना पड़ेगा गफूर ने कहा कि जो लोग हमारे खिलाफ किसी तरह की कारेवाई करने के बारे में सोचते हैं उन्हें पाकिस्तान की शमताओं पर भी कोई शक्त नहीं होना चाहिए लगता है कि गफूर सहाब इतिहास को भूल गए हैं अगर वो इतिहास के पन्नों को उठा कर देखें तो यकीनन उनकी ये मानसिक्ता और सोच पल भर में चक्ना चूर हो जाएगी क्योंकि इतिहास गवाह है कि गफूर का नापाक मुल्क पाकिस्तान हमेशा से हर मोर्चे पर भारत से पिटता ही रहा है